अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आमना और आप देख रहे हैं Foodies For Life में। Welcome back to my channel. Hope you all are doing well. तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही मज़ेदार से क्विक बन जाने वाले chicken paratha. तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Chicken paratha बनाने के लिए मैंने लिया है BONELESS चिकन हाफ़ के जी। मसालों में मैंने लिया है GINGER GARLIC POWDER, TIKKA MASALA। TIKKA MASALA आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं, काली मिर्च पाउडर, SOYA SAUCE, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर। और अब इस सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। साथ में ऐड करेंगे इसमें GINGER GARLIC PASTE 1 tablespoon और नमक हस्ब ज़ायका ऐड करके इसे मैरिनेट करने के लिए रख देंगे तकरीबन आधे घंटा। ये मैं इसमें डाल रही हूँ नमक और इसे मिक्स कर लेंगे अच्छी तरह से और मैरिनेट करने के लिए रख देंगे आधे घंटे के लिए। और चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आप तक सबसे पहले पहुँचें। अभी सबको हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है, इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे कवर करके। और चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप की तरफ। पराठे के डो के लिए मैंने लिया है 2 कप मैदा, उसे मैंने हाफ़ टी स्पून ईस्ट लिया है और एक अंडा लिया है और नमक लिया है हाफ़ टी स्पून। अब इसे गूंद लेंगे और गूंदने के लिए पानी आपने इसमें हल्का नीम गर्म पानी लेना है और इसे गूंद लेना है बिल्कुल सॉफ्ट सॉफ्ट सा। अब ये हमने गूंद लिया है और अब इसको मैरिनेट करने के लिए रख देंगे। आधा घंटा इसे मैरिनेट करेंगे और अब चिकन फ्राई करेंगे। 2 टेबलस्पून मैंने ऑयल लिया है और उसी में अब हम चिकन को फ्राई करेंगे। 4 से 5 मिनट तक इसे हाई फ्लेम पे इस तरह से फ्राई करेंगे और फिर इसे कवर करके रख देंगे लो फ्लेम पर ताकि चिकन जो है अच्छे से हमारी पक जाए।
और जब तक ये स्टीम होती है तब तक चलते हैं आटे की तरफ। ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट सा ये रेडी हो चुका है डो हमारा। अब इसके पेड़े बनाएंगे। इसी तरह से सेम साइज़ की रोटियां बनानी है हमने, एक नीचे वाले साइड के लिए और एक ऊपर के लिए। चिकन ने काफ़ी सारा पानी छोड़ दिया है, तो अब हम इसी पानी के अंदर चिकन को फ्राई करेंगे। और चिकन को इतना फ्राई करेंगे कि ये बिल्कुल ही ड्राई हो जाए। अब चिकन फ्राई हो गई है, इसे निकाल लेंगे और पराठे पे फिलिंग करेंगे चिकन की। चिकन को निकाल कर मैंने इससे थोड़ा सा और क्रश कर लिया था। इसी तरह से इसके ऊपर दूसरी रोटी रख देंगे और फोल्ड कर देंगे इसके साइड्स को। इसी तरह से पराठा रेडी करके फ्राई करेंगे। ये देखिए, एक साइड को फ्राई करेंगे पहले अच्छे से। और ये पराठा ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही मज़ेदार सा, बहुत ही यम्मी बनता है। और मुझे फ़ीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अब इसे फ्राई कर लेंगे। फ्राई आप अपनी मर्ज़ी से जितना आपको उसमें ऑयल ऐड करना है आप उतना ही इसमें ऐड करके इसे फ्राई कर लें। ये देखिए दोनों साइड अच्छे से फ्राई हो गई हैं। बस इसकी जो कॉर्नर्स हैं उसको हमने फ्राई करना है थोड़ा सा और। बनाएं और एंजॉय करें संडे यमी पराठा के साथ। इसके साथ आप कोई भी सॉस या फिर चिली सॉस या फिर आप कुछ भी इसके साथ ऐड करके खा सकते हैं। तो तैयार है हमारा chicken paratha और ये बहुत ही क्विक, बहुत ही जल्दी झटपट से तैयार हो जाता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा और फीडबैक देना ना भूलिएगा। इंस्टाग्राम और फेसबुक का लिंक मेरे डिस्क्रिप्शन में है और आपके फीडबैक हमारे लिए बहुत ज़रूरी होते हैं। तो देखिए ये मैं आपको अंदर से खोल कर भी दिखाती हूँ। काफ़ी गर्म हो रहे हैं तो इसलिए ये देखें कितने मज़ेदार से पराठा हमारा रेडी हो चुका है, फुल ऑफ चिकन।
मिलूँगी जल्द आपसे एक नई वीडियो के साथ, एक नई रेसिपी के साथ। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआओं में याद रखें। खुदा हाफिज़।